हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में जिसमें हम बात करने माले GEC गांधी नगर मतलब भी Government Engineering College और गांधी नगर उसमें हम उसकी ब्रांच के बारे में बात करेंगे तो इसका लोकेशन है गांधी नगर के अंदर और इसकी फीज है 1,500 रुपिस पर यार इसकी फीज काफी कम है कंपर्ट टू प्राइवेट कोलेज क्योंकि यह गवर्मेंट एंजिनेरिंग कोलेज है इसके हम फेसिलिटीस की बात करें तो इसमें आती है बोल सोस्टर और गर्ल सोस्टर जीज से गांधी नगर अभी छे एंजिनेरिंग की ब्रांच एक्टिव है और इसमें 600 स्टूडन्स की सीट्स अवले बले है अगर हम युनिवर्सिटी की बात करें तो यह आती है गुचाट टेक्निकल युनिवर्सिटी के अंदर और इसके एड्मिशन प्रोसेस रहते है गुचकेट के बेस के उपर इसमें आती है सबसे पहली ब्रांच बायो मेडिकल एंजिनेरिंग उसके सीट्स है 120 और इसका लाज़ेगा कट आफ रहा था था 21,305 दूसरे नमबर पे आता है Computer Engineering, उसकी सीद से लास टेर की रहे थी 120 और उसका लास टेर काट ओफ रहा 2528 थर्ड नमबर पर है Easy Engineering, मंदब Electronic and Communication Engineering और इसे सीद से टोटल 120 और इसका लास टेर काट ओफ रहा 10982 Next branch is Information Technology, इसकी सीद से लापल है C3 और इसका लास टेर काट ओफ रहा था 2783 सबसे कम कट ओफ Computer Engineering और Information Technology में ही रहता है क्योंकि यह सबसे mostly demanded branch है और इसका placement भी सबसे ज्यादा रहता है Next branch is IC Engineering, Instrumentation and Control Engineering, इसकी सीद से GEC में 120 और इसका लास टेर काट ओफ रहा था 16418 6 नामर पर आती है Metallurgy और इसकी सीद से 6 री और इसका कट ओफ रहा था 18818 अगर हम इसका placement के बारे में बात करें तो लाच टेर का इसमें placement का record रहा था टोटल 110 स्टूरंस को इसमें से placement मिला था और अराउंड 35 वेरिज़ कमड़ी इसमें आई थी placement के लिए इसका हाइस पेकट देके तो इसका हाइस पेकट रहे 6 राक पर एनम और इसका अवरेज पेकट रहे था 2.5 राक पर एनम Thank you guys for watching this video and don't forget to subscribe to subscribe to me and press the bell icon for the latest notification If you like the video then press the like button and ask your questions in the comment section. Thank you